नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहला स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत INS Vikrant नौसेना को सौंप दिया है। इसके साथ ही पीएम मोदी ने नौसेना के नए निशान का भी अनावरण किया। ये एक स्वदेशी युद्धपोत है। 31 जनवरी उन्नीस को तकरीबन 25 साल पहले INS Vikrant को रिटायर कर दिया गया था, लेकिन अब INS Vikrant का पुनर्जन्म हो रहा है। 1971 की जंग में भी INS Vikrant ने अपने स्कूल हॉट लड़ाकू विमानों से बांग्लादेश की बोलती बंद कर दी थी और दुश्मनों के ठिकानों को नेस्तनाबूद कर दिया था। INS Vikrant समुद्र में एक तैरता हुआ शहर है। भारतीय नौसेना के अधिकारी मानते हैं कि विक्रांत के चालू होने से हिंद महासागर और हिंद प्रशांत क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और स्थिरता बढ़ेगी। पोत के भीतर 15 डेक, एक मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल, एक पूल, एक किचन और महिलाओं के लिए विशेष कैबिन की व्यवस्था भी है। आइए आपको INS Vikrant की खासियत से रूबरू करवा देते हैं। INS Vikrant दो सौ बासठ मीटर लंबा और बासठ मीटर चौड़ा है। INS Vikrant की फ्लाइट जेट का क्षेत्रफल ढाई हॉकी मैदानों के बराबर है, यानी कि 12,500 वर्ग मीटर का क्षेत्रफल है। INS Vikrant में स्काई जंप से सुरक्षित एक छोटा डंपर और एक लंबा रनवे भी मौजूद है। एयरक्राफ्ट कैरियर का हैंगर दो ओलंपिक आकार के पूल के बराबर है। INS Vikrant पर 300 विमान बोर्ड कर सकते हैं, साथ ही 1600 से ज्यादा चालक दल के सदस्य भी रह सकते हैं। इसमें करीब ढाई हजार गैस टरबाइन मौजूद हैं, जो कि 88 मेगावाट पावर जनरेट कर सकता है। विक्रांत में मौजूद 14 डेक 10 मंजिला इमारत की तरह दिखता है। इसमें कैंटीन के साथ मॉड्यूलर किचन भी मौजूद है, जहां पर एक घंटे में 1600 लोगों का खाना बन सकता है। इसमें एक बार ईंधन भरने के बाद 45 दिन तक समुद्र में ये रह सकता है। समुद्र में ही रिफिल भी इसे किया जा सकता है। INS Vikrant में बड़ी संख्या में स्वदेशी उपकरण और मशीनरी का इस्तेमाल किया गया है। देश की समुद्री सुरक्षा को मजबूत करने वाला INS Vikrant को बनाने में 20,000 करोड़ की लागत आई और उसका वजन 45,000 टन है। ये भारत के समुद्री इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा जंगी जहाज है। इस कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए नौसैनिक ध्वज यानी कि निशान का भी अनावरण किया। भारतीय नौसेना का नया निशान छत्रपति शिवाजी की नौसेना के चिन्ह से प्रेरित है, जो कि औपनिवेशिक अतीत को पीछे छोड़ते हुए समृद्ध भारतीय समुद्री विरासत के अनुरूप है। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website W W W dot the J B T dot com को लॉग इन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।